नमस्कार दोस्तों, मैं एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel पे और आज मैं लेकर के आया हूं 29 दिसंबर की INTRADAY TRADING RESEARCH। देखिए, आज मेरा इन सेवन स्टॉक्स में ट्रेडिंग INTRADAY TRADING व्यू बना हुआ है, तो मैं एक एक करके आपको दिखाता हूं कि मेरा किस स्टॉक में क्या व्यू बना हुआ है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कोरोमंडल की। कोरोमंडल में देखिए मेरा जो व्यू बना हुआ है शॉर्ट सेलिंग साइड का बना हुआ है। मार्केट अगर कहीं यहीं कहीं ओपन होने के बाद कल का हाईएस्ट पॉइंट ब्रेक करती है और बॉलिंगर बैंड के अगर वो ऊपर रहता है और उसके बाद अगर वो नीचे की तरफ मूव करता है तो आप इसमें एक शॉर्ट सेलिंग का व्यू रख सकते हैं। अल्ट्रा सिमको में मेरा इसमें ही मेरा शॉर्ट सेलिंग का ही व्यू बना पड़ा है। अगर मार्केट आ, आ, कल का हाईएस्ट पॉइंट ब्रेक करती है उसके बाद अगर वो नीचे की तरफ मूव करती है तो इसमें भी आप शॉर्ट सेलिंग का व्यू रख सकते हैं। अगर मेरी स्ट्रेटजी के साथ अगर आपकी स्ट्रेटजी मैच खाती है तभी आप काम कीजिएगा, विदाउट स्ट्रेटजी बेस्ड आप काम मत कीजिएगा, क्योंकि हर एक स्ट्रेटजी में रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, रिस्क रिवार्ड की कैलकुलेशन होती है, तो आप उसको ध्यान में रख करके ही काम कीजिएगा। तो अल्ट्रा सिमको में मेरा शॉर्ट सेलिंग का व्यू बना हुआ है। जेएसडब्ल्यू स्टील में भी मेरा शॉर्ट सेलिंग साइड का व्यू बना हुआ है। कल सेम इसमें भी वही प्रोसेस आपको देखना है कि मार्केट कल का हाईएस्ट पॉइंट ब्रेक करना चाहिए, बॉलिंगर बैंड के वो ऊपर रहना चाहिए, उसके बाद जब वो नीचे की तरफ मूव करता है तो अभी तभी आप इसमें शॉर्ट सेलिंग का व्यू बना सकते हैं। आई बुल हाउसिंग फाइनेंस में भी आप शॉर्ट सेलिंग का व्यू बना, बना सकते हैं। इसमें मेरा इसमें शॉर्ट सेलिंग का ही व्यू बना हुआ है। बॉलिंगर बैंड के ऊपर जाने के बाद आज का जो भी मतलब कि 28 तारीख का जो भी हाईएस्ट पॉइंट है उसको ब्रेक करने के बाद अगर वो नीचे की तरफ मूव करता है तो इसमें आप शॉर्ट सेलिंग का व्यू बना सकते हैं। H D F C life में भी मेरा शॉर्ट सेलिंग का व्यू बना हुआ है। इसमें भी अगर कल का मार्केट उनतीस दिसंबर को अगर 28 दिसंबर का सबसे जो हाईएस्ट पॉइंट है उसको ब्रेक करता है और बॉलिंगर बैंड के ऊपर जाने के बाद अगर वो नीचे की तरफ मूव करता है तब आप इसमें शॉर्ट सेलिंग का व्यू बना सकते हैं। डावर में भी मेरा शॉर्ट सेलिंग साइड का ही व्यू बना हुआ है। इसमें भी सेम इसमें भी वही प्रोसेस है, हाईएस्ट पॉइंट ब्रेक होना चाहिए, बॉलिंगर बैंड के ऊपर जाना चाहिए, उसके बाद जब वो नीचे की तरफ मूव करेगा तभी आप इसमें शॉर्ट सेलिंग का व्यू बनाएंगे। बीएचईएल में भी इसमें भी शॉर्ट सेलिंग का ही व्यू बना हुआ है। मार्केट कल का हाईएस्ट पॉइंट ब्रेक करने के बाद बॉलिंगर बैंड के ब्रेक करने के बाद अगर वो नीचे की तरफ मूव करता है तो इसमें आप शॉर्ट सेलिंग का व्यू रख सकते हैं। तो आज मेरे सभी स्टॉक्स में सभी स्टॉक्स में मेरा शॉर्ट सेलिंग साइड का व्यू बना हुआ है। और अगर मेरी स्ट्रेटजी के साथ मेरे जो भी मेरा सेंटीमेंट है किसी भी स्टॉक्स को लेकर के, अगर आपका भी सेंटीमेंट वही है तभी आप उसमें काम कीजिएगा। अपने रिस्क रिवार्ड की कैलकुलेशन को ध्यान में रखते हुए काम कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.